आज की इस वीडियो में बात करेंगे B A B S C B com के सेकेंड सेमेस्टर के co-curricular यानी कि अनिवार्य प्रश्न पत्र के एम सी क्यू टाइप के most important question and answer के बारे में। जो आपका co-curricular सब्जेक्ट हो का पेपर होने वाला उसका नाम है first aid and health, जिसको हिंदी में बोलते हैं प्राथमिक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य। ठीक है, तो ये पेपर ऑब्जेक्टिव होता है, ये इसी तरह आपको हर सेमेस्टर में co-curricular की परीक्षा देनी होती है, आप सभी को मालूम ही है। ठीक है, तो पूरा का पूरा मॉडल पेपर प्रस्तुत करेंगे ताकि आपको पता चल सकेगा कि पेपर कैसा आएगा। ठीक है, तो जब आप पेपर देने जाएंगे इस सब्जेक्ट का co-curricular यानी first aid and health का, तो आपको ऐसे ही पहला पे, पहला जो पेज होगा जब पेपर मिलेगा तो ऐसे ही होगा। ठीक है, तो यहाँ पर रोल नंबर लिखा होगा तो आपको अपना रोल नंबर यहाँ पर फिल करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको ओ एम आर सीट का नंबर फिल करना होगा, मतलब कि आपको एक सीट दी जाएगी। ठीक है, उसमें कई सारे ए बी सी डी करके बहुत सारे ऑप्शन होंगे जिसमें आप लोगों को प्रति प्रश्न का उत्तर लिखना होगा। ठीक है, तो उसमें एक नंबर लिखा होगा ओ एम आर सीट के पास ऊपर, तो वही आपको इस क्वेश्चन पेपर में फिल करना है। ठीक है, और यहाँ पर बुकलेट नंबर भी लिखा होगा कि A P C D A Z कौन सा है। ठीक है, तो देख लीजिएगा, पहला पेज ऐसे इस प्रकार का रहेगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर की ओर। आज की इस वीडियो का जो पहला प्रश्न है वो है कि किस अंग को मानव शरीर की सबसे बड़ी केमिकल फैक्ट्री कहते हैं। अब आप सोच रहे होंगे सर ये तिरपन नंबर कहाँ से शुरू हो रहा है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें ये जो पूरा मॉडल पेपर क्वेश्चन पेपर है इसको मैंने एक से लेकर, ठीक है, बावन तक के जो क्वेश्चन है, एक से लेकर बावन तक के क्वेश्चन और उसका उत्तर मैंने आपको पिछली वीडियो में बता रखा है, तो इसलिए हम आज जो कवर कर रहे हैं वो तिरपन से लेकर सौ तक कवर करेंगे और काफ़ी हेल्पफुल वीडियो है, आपको क्वेश्चन आंसर सहित वीडियो भी मिलेगी, तो वीडियो को देखिए और जानिए कौन कौन से प्रश्न हैं जो इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षा में आएंगे। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा कि ये, आ, किस अंग को मानव किस शरीर की सबसे बड़ी केमिकल फैक्ट्री माना जाता है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, उसका सही जवाब बताइए। सही जवाब होगा लीवर, ध्यान रखेंगे, सही जवाब होगा बी नंबर लीवर, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, अगला है कि दस्त की वजह से शरीर में मुख्यतः किस पोषक तत्व की कमी हो जाती है। तो दस्त अगर पड़ने लगता है तो शरीर में जो कमी होती है वो होती है वाटर की, यानी कि पानी की। आप सभी को मालूम होगा, नहीं मालूम तो जान लीजिए, बी नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि दस्त से प्रभावित दस साल से अधिक उम्र का बच्चा जब भी ढीला मल करे, ठीक है, उसे हर बार कितना पानी देना चाहिए। तो ध्यान रखेंगे उसको तीन सौ एम एल पानी देना चाहिए। सही जवाब इसका होगा सी नंबर, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है आप लोगों के समस्त कि भोजन विषाक्तता से व्यक्ति का कौन सा अंग सबसे अधिक प्रभावित होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर, बताइए कमेंट सेक्शन में मालूम है तो आप सभी को, वो पाचन तंत्र में आपकी प्रॉब्लम आएगी। ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला है कि त्वचा की बाहरी परत को किस नाम से जाना जाता है। तो त्वचा की जो सबसे बाहरी परत होती है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, तो त्वचा की बाहरी परत को जाना जाता है एपिड मिर्च के नाम से, ठीक है, एपिडर्मिस, ठीक है, मिर्च के नाम से सही जवाब ए होगा। अगला है कि सूर्य की पराबैंगनी किरणों से जलना किस प्रकार का बर्न है? मतलब कि जब आपको सूर्य की किरणें जो होती है उनसे अगर आप जल रहे हैं तो वो किस प्रकार का बर्न हुआ या फिर किस प्रकार का जलना हुआ? तो हुआ सन जलने, क्योंकि सन मतलब सूरज, बर्न का मतलब जलना, ठीक है, यानी सूरज से जलना। बी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि निर्जलीकरण या गर्मी के कारण होने वाली थकावट को क्या कहा जाता है? मतलब कि अगर जम आपके अंदर पानी की कमी है या फिर गर्मी अधिक पड़ रही है, उस वजह से अगर आपको थकावट हो रही है तो वो किस प्रकार का थकावट होता है, फिर कौन सी प्रकार का, मतलब कि आपको एक तरीके से बोल सकते हैं कि वो थकावट क्या कहलाती है, ठीक है। तो सही जवाब इसका होगा, बहुत सारे ऑप्शन देंगे जो आपको पता है उसे आपको बताना होगा, ठीक है। सही जवाब होगा इसका हीट एक्सास्ट, ठीक है। सही जवाब क्या होगा? हीट एक्सास्ट, डी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि शरीर का तापमान 90 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, सॉरी, शरीर का तापमान 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट से अधिक होने की स्थिति क्या कहलाती है, ठीक है। तब आप लोग समझ जाइएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है तो बेशक बता सकते हैं, ठीक है। तब कहा जाता है हाइपोथर्मिया, ठीक है, इसको कहा जाता है हाइपोथर्मिया, बी नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि जहर शरीर में किन माध्यमों से प्रवेश कर सकता है? तो भैया जो जहर हो वो निगलने से भी हो सकता है, सूंघने से भी हो सकता है, त्वचा के माध्यम से भी हो सकता है। तो जहर जो है आपके इन सभी माध्यमों से प्रवेश कर सकता है, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा डी नंबर, इन सभी माध्यमों से पहुंच सकता है। ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है कि निम्न में से कौन सी वस्तु विषाक्त नहीं हो सकती, ठीक है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, वो है मीठा पानी, सही जवाब बी होगा। अगला है कि अधिक मात्रा में ली गई नींद की गोलियां शरीर के कौन से तंत्र को प्रभावित करती हैं? तो अगर आप अधिक से अधिक नींद की गोलियां ले रहे हैं तो इसके आपसे आपके जो शरीर है उसमें तंत्रिका तंत्र जो है उस पर बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है और इससे आपकी मृत्यु भी हो सकती है अगर आप ज़्यादा नींद की गोलियां ले रहे हैं तो। अगला क्वेश्चन है कि अगर फेफड़े अस्वस्थ हो जाते हैं तो हमारे शरीर को क्या उपलब्ध नहीं हो पाता? मतलब कि हमारे जो फेफड़े हैं वो पूरी तरह वर्किंग नहीं करते, एक तरीके से बोल सकते हैं डाउन हो जाते हैं किसी भी कमी की वजह से, तो हमारे शरीर को क्या उपलब्ध नहीं हो पाती? तो सिंपल सी बात है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन आप ग्रहण करते हैं तो ऑक्सीजन ही आपको नहीं मिल पाती है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा विषैला पदार्थ त्वचा के माध्यम से शरीर में प्रवेश कर सकता है? मतलब कि ऐसा कौन है इसमें से जो आपके शरीर में, ठीक है, त्वचा के माध्यम से फैल सकता है, फिर प्रवेश कर सकता है। तो जहाँ तक मुझे जानकारी, मैंने रिसर्च किया, वो इसमें से सही जवाब जो होगा, ठीक है, सिक्सटी फाइव का ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न बताने जा रहे हैं। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, खरपतवार नाशक यानी जितनी भी दवाइयाँ होती हैं, ठीक, कीटनाशक दवाइयाँ होती हैं, ठीक है, ये सब प्रवेश कर जाती हैं। सही जवाब डी होगा मेरी जानकारी के अनुसार, जहाँ तक मैंने रिसर्च किया है। अगला क्वेश्चन है कि प्रभावित व्यक्ति को प्राथमिक सहायता देने के बाद अपने हाथ को किससे धोना चाहिए? मतलब कोई पेशेंट है, अगर आप उसको दवाई दे रहे हैं या फिर उसकी मदद कर रहे हैं, एक्सीडेंट हुआ, उसका ब्लड आपने साफ़ किया है, फिर घाव को धोया है, तो आपको आ, उसको सुविधा देने के बाद क्या करना चाहिए? आपको साबुन से हैंड वाश करनी चाहिए और हैंड मतलब हाथ को धोना चाहिए साबुन से, सैनिटाइज़र से भी, ठीक है। तो इन सभी से आपको प्रयोग करना चाहिए। इनमें दिए गए ऑप्शन सैनिटाइज़र का भी कर सकते हैं, हैंड वाश का भी कर सकते हैं और साबुन का भी कर सकते हैं। इसलिए सही जवाब हो जाएगा इनमें से सभी उपलब्ध हों तो आप सभी का कर सकते हैं। अगला है कि कीड़े के काटने पर यदि खुजली हो रही है तो क्या करना चाहिए? तो कीड़े के काटने से यदि आपको खुजली हो रही है तो वहाँ पर आपको उसी जगह पर बेकिंग सोडा पेस्ट लगाना चाहिए। सही जवाब बी होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि सर्पदंश से शरीर का रंग होने लगता है, यानी कि जब सांप काट लेता है तो आपके जो शरीर का किसी भी व्यक्ति को काटता है तो उसका शरीर का जो रंग है वो कौन से कलर में बदलने लगता है, फिर कौन से कलर में होने लगता है? तो सही जवाब हो जाएगा बी नंबर, नीला होने लगता है। और कुछ लोग काला भी मानते हैं, लेकिन वो एक सिमिलर रहता है, नीला काला दोनों एक, मतलब कि थोड़ा सिमिलरिटी रहती है, इसलिए लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, कहते काला, ठीक है। लेकिन फिलहाल सही जवाब नीला होगा। आपको अगर ये ऑप्शन नहीं होगा नीला, यहाँ पर जैसे नीला ना होता तो आप काला सेलेक्ट कर सकते थे, ठीक है। अगला कि जानवर के काटने पर निम्न में से कौन सी प्राथमिक चिकित्सा पहले करें? तो सिंपल सी बात है, घाव को साबुन से अच्छे से धोएँ, ठीक है, पहला काम यही करना चाहिए, ध्यान रखेंगे। अगला कि हमारे शरीर में मुख्य रूप में कितने संवेदी अंग हैं? तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। हमारे शरीर में मुख्य रूप से जो संवेदी अंग है उनकी संख्या जो है वो है पाँच, यानी कि फाइव, बी नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि कौन संवेदी अंग नहीं है इन ऑप्शनों में से? तो भाई आँख भी संवेदी है, नाक भी है, कान भी है, लेकिन जो एक संवेदी अंग नहीं है वो है गला। गला नहीं है, बाकी सभी हैं, ध्यान रखेंगे, सही जवाब डी होगा। अगला कि आँख के पारदर्शी हिस्से को क्या कहते हैं? तो आँख के पारदर्शी हिस्से को कहा जाता है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, अगर आपको मालूम हो तो ज़रूर बताएं, उसको कहा जाता है कार्निया। ए नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि आँख का कौन सा हिस्सा देखी गई वस्तु का चित्र मस्तिष्क को भेजता है? जब आँख से आप कोई देखते हैं तो आँख से देखने के बाद वही चीज़ आपके तुरंत माइंड में जाती है और सोचती है कि कहीं इसको मैंने पहले तो नहीं देखा ये फ़ोटो, या फिर इस इंसान को, या फिर ये स्थान को, ठीक है। तो आप देखते तो आँखों से, लेकिन तुरंत वह चीज़ आपके दिमाग में जाती है, ठीक है, ताकि आप पता कर सके कि हाँ ये जो चीज़ है ये पहले तो मैंने नहीं देखी, या फिर देखी है तो कैसे देखी, कहाँ पर देखी है, तो ये सब आपको तुरंत दिमाग में जाता है। तो वो कौन भेजता है ये आपको बता, बताना है, ठीक है। जैसे कि एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में भेजने के लिए ब्लूटूथ का यूज़ किया जाता है, ठीक है, तो उसी तरह ऐसे क्वेश्चन भी है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर जहाँ तक मैंने रिसर्च किया है, देखा है, रेटिना सही जवाब होगा, सी नंबर ध्यान रखेंगे। अगला कि कान सुनने के अलावा मनुष्य शरीर के लिए और क्या काम करता है, तो बहुत ही पॉपुलर और बहुत ही कंफ्यूज क्रिएट करने वाला क्वेश्चन है, कंफ्यूजन। तो कान सुनने के अलावा ना तो महसूस करता है, ना तो वृद्धि करता, ना तो निर्णय लेता है। इससे साबित होता है कि संतुलन बनाए रखना कार्य होता है, ध्यान रखेंगे। अगला कि कान के बाहरी हिस्से को क्या कहते हैं जो सिर के किनारे से जुड़ा होता है, तो इस हिस्से को पिन्ना नाम दिया गया, पिन्ना बोलते हैं, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला कि कान के किस हिस्से में सुनने और संतुलन की इंद्रियाँ होती, कान के किस हिस्से में सुनने और संतुलन की इंद्रियाँ होती वो आपको बताना है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा, बताइए, उसको बोला जाता है इनर ईयर यानी कि आंतरिक कान, सही जवाब सी होगा। अगला है कि मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। तो मानव शरीर का जो सबसे बड़ा अंग है वो है आपका त्वचा, क्योंकि त्वचा यानी कि जो खाल जिसको बोलते हैं ये इस अठहत्तर परसेंट से भी ज़्यादा होता है, ठीक है, बॉडी में। अगला है कि कैसे सॉरी कैसी वस्तुएँ त्वचा के अंदर प्रवेश कर सकती हैं और त्वचा को घाव दे सकती हैं, मतलब कि कौन सी ऐसी चीज़ है तो आपके त्वचा यानी कि बॉडी के अंदर हाथ पैर में कहीं पर जा सकती है और घाव दे सकती है। तो शीशा भी जाएगा तो आपको त्वचा के अंदर प्रवेश करेगा तो घाव करेगा, कीला भी जाएगा, कांटा भी जाएगा, तो ये सभी जाएंगे आपके त्वचा के अंदर, शरीर के अंदर, बॉडी के अंदर, तो घाव तो होगा होगा, इसलिए सही जवाब डी होगा, क्योंकि इन सभी से हो जाएगा घाव आपको, ठीक है, सही जवाब डी होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि बच्चों में हीट स्ट्रोक और निर्जलीकरण के क्या, मतलब कि निर्जलीकरण के ए, क्या कारण है, किस वजह से ये होता है। तो बच्चों में हीट स्ट्रोक और निर्जलीकरण जो है उसका जो मुख्य कारण है आपको बताना है, ठीक है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अत्यधिक गर्मी। क्या? अत्यधिक गर्मी, बी नंबर सही जवाब। अगला क्वेश्चन है कि स्कूल के द्वारा प्राथमिक चिकित्सा के लिए बनाए गए टास्क फोर्स में किसे शामिल नहीं करना चाहिए, किसे शामिल नहीं करना चाहिए स्कूल वाली चीज़ों में। तो बैंक मैनेजर को इसमें कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है, इसलिए सही जवाब बैंक मैनेजर होगा, इसी को नहीं शामिल करना चाहिए। बाकी चिकित्सा भी होते हैं, स्कूल के वरिष्ठ शिक्षक भी होते हैं, कनिष्ठ शिक्षक शिक्षक भी होते हैं, ठीक है, ये सभी होते हैं। लेकिन जो नहीं होता है, क्वेश्चन यही कह रहा कि जो नहीं होता वो है बैंक के मैनेजर, ध्यान रखेंगे, बी नंबर सही जवाब। अगला कि भारत में सड़क दुर्घटना के लिए कौन से कारण ज़्यादा जिम्मेदार हैं, यानी कि जो सड़क दुर्घटना होती है उसके लिए जिम्मेदार कौन है। तो यांत्रिक कारण भी हैं, यानी कि जो इलेक्ट्रॉनिक की चीज़ें हैं, प्लस मानवीय कारण, यानी कि मनुष्य और प्लस यांत्रिक, ये दोनों कारण हैं सड़क पर दुर्घटना होने के, इसलिए सही जवाब हो जाएगा सी नंबर, दोनों ए और बी दोनों, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि किस आयु में या फिर किस उम्र के वर्ग में सड़क यातायात की चोटें मृत्यु का प्रमुख कारण है। तो आप लोग जानते हैं कि हमारे जो युवा हैं, बच्चे हैं, ठीक है, जो नाबालिग हैं या फिर जो बालिग भी हैं, यानी कि कुल मिला के इसमें देखा गया है पंद्रह से लेकर उनतीस वर्ष के जितने भी बच्चे और जो भी जवान हैं, ठीक है, वो इसके चपेट में आते हैं, यानी कि यातायात से उनको चोट पहुंचती है या फिर यातायात से उनको दुर्घटना होती है, ठीक है। तो इस उम्र के लोग ज़्यादा शामिल हैं, ये रिसर्च से मालूम हुआ है पंद्रह से उनतीस, ठीक है, उम्र के लोग। अगला कि भारत में आपदाओं के प्रबंधन की जिम्मेदारी किसकी है? तो आपदा में आ गया जैसे कि बाढ़ आ गया, भूकंप आ गया, ठीक है, तो इस तरीके की जितनी भी प्राकृतिक आपदाएं हैं इनकी जिम्मेदारी होती है केंद्र सरकार की, यानी कि जो मैनेजमेंट करता है केंद्र सरकार ही करता है, ठीक है। वो उसके लिए अलग अलग डिपार्टमेंट बनाए गए हैं, आपदा विभाग अलग बनाया गया है, ठीक है, जो कि केंद्र सरकार ही मैनेजमेंट का कार्य करती है, ठीक है। मतलब कि केंद्र सरकार का मतलब ये हो, केंद्र सरकार का मुख्य मुख्य है, उसके बाद केंद्र सरकार अलग अलग डिपार्टमेंट बनाई है, ठीक है, आपदाओं के, ठीक है, तो उनको ये मैनेज करता है। इन सभी का प्रबंधन का जिम्मेदारी है वो राज्य सरकार द्वारा बनाए गए अलग डिपार्टमेंट जिसका नाम है आपदा प्रबंधन, उसका या फिर उसकी जिम्मेदारी है। अगला प्रश्न है कि प्राकृतिक आपदाओं के प्रबंधन के लिए केंद्र सरकार में नोडल मंत्रालय कौन है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ध्यान रखेंगे, बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम तो बेशक बता सकते हैं, वो है होम मिनिस्ट्री, यानी कि गृह मंत्रालय बनाया गया, बी नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि वो आपदाएं जो भूकंप से उत्पन्न होती हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो भूकंप से जो उत्पन्न होती हैं आपदाएं उनको कहा जाता है भूभौतिकीय संबंधित आपदाएं, इसलिए सही जवाब बी होगा, ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है कि अगर बच्चा जन्म होने, एक मिनट, अगर बच्चा जन्म होने पर सांस नहीं ले पा रहा है तो क्या करना चाहिए, ठीक है। तो इसके लोग अलग-अलग अपने मत मानते हैं, लेकिन आप ऐसा भी कह सकते हैं कि आ, लोग क्या करते हैं, पीठ रगड़ने लगते हैं। पीठ रगड़ने से क्या होता है कि वो मतलब कि पीछे रहेंगे तो आगे उसका इम्पैक्ट पड़ेगा, तो उससे थोड़ा बहुत रिलैक्स मिलेगा। लेकिन सबसे पहले तो आपको उसके लिए ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर के पास हॉस्पिटल में जाना चाहिए, ठीक है, पहला वर्क यही है। लेकिन इसमें ऑप्शन ऐसा कोई दिया नहीं गया, इसलिए पीठ को रगड़ना चाहिए, थपथपाना चाहिए, जैसे आप लोग सांस को, जैसे पानी अटक नहीं जाता लोग तो पीछे थपथपाते नहीं पीछे पीछे, तो वही चीज़ है। अगला है कि यौन शिक्षा किस उम, उम्र में ज़रूरी है। यौन शिक्षा आप लोग अच्छे से परिचित होंगे क्योंकि आप लोग मैच्योर हैं पूरी तरह। तो यौन शिक्षा जो है जिस उम्र में ज़रूरी है वो है बाल अवस्था में भी ज़रूरी है, प्रौढ़ अवस्था में भी ज़रूरी है, वृद्धावस्था में भी ज़रूरी है, इसलिए यहाँ पर सही जवाब होगा हर उम्र में ज़रूरी है, ठीक है, हर उम्र में। अगला है कि सही यौन शिक्षा किन रोगों को रोकने में मदद करती है। अगर आपको अच्छी जानकारी है यौन शिक्षा के बारे में तो आपको बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जो नहीं होंगी, ठीक है, क्योंकि आप वो गलती करेंगे ही नहीं। तो यौन शिक्षा किन रोगों को रोकने में मदद करती है, तो उसमें से है एच I we संक्रमण संबंधित जितनी भी रोग होते हैं, जितनी बीमारियां होती हैं, उनको अगर आप यौन शिक्षा के बारे में जानकारी है तो आप लोग बच सकते हैं। सही जवाब ए नंबर होगा।
अगला कि मानव शरीर में खून को कौन सा अंग फिल्टर करता है? बहुत सारे कन्फ्यूजन है, बहुत सारे लोगों के अलग अलग मतभेद भी हैं, तो आपके जानकारी के बता बता दें मानव शरीर में खून को, ठीक है, जो अंग फिल्टर करता है मेरी जानकारी के अनुसार वो है किडनी। सही जवाब होगा इसका सी नंबर, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि कौन सा अंग रक्त से अपशिष्ट और अतिरिक्त पानी को छानकर मूत्र बनाता है? तो ये भी आप सभी को अच्छे से मालूम है, कमेंट में बता सकते हैं, बताइए अगर आपको मालूम है तो। ठीक है, सही जवाब इसका हो जाएगा किडनी। ठीक है, क्योंकि किडनी में मूत्र जाता है, आप सभी को मालूम, जिसको स्टोन हो जाता नहीं, किट स्टोन मतलब कि पथरी, ठीक है, तो इसी की वजह से हो जाता है, आपका मूत्र जमने लगता है और किडनी में स्टोन बन जाते हैं और आपका पेशाब वो अच्छे से होता नहीं मूत्र। ठीक है, तो सही जवाब इसका होगा सी नंबर किडनी में। ठीक है, अगला है कि जिस प्रक्रिया द्वारा जीव अपनी संख्या में वृद्धि करते हैं उसे क्या कहते हैं? तो सिंपल सी बात है, वो चाहे मनुष्य हो, यानी जो जीव हैं जिनके अंदर जीव है, वो अगर अपने प्रजाति में जनरेशन या फिर अपने कटघरे में जनसंख्या बढ़ाना चाह रहे हैं, ठीक है, तो उस चीज़ के लिए उनको प्रजनन करना पड़ता है। ये आप सभी को मालूम कि प्रजनन क्या है। ठीक है, अगला कुछ क्वेश्चन है कि शुक्राणुओं का निर्माण और नर हार्मोन टेस्टोस्टेरोन की उत्पत्ति कौन सा अंग करता है? ठीक है, तो बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है तो बेशक बता सकते हैं। ठीक है, तो वो करता है वृषण। सही जवाब ए नंबर होगा, ध्यान रखेंगे। अगला कि निम्न में से कौन नर प्रजनन तंत्र का अंग नहीं है? तो नर प्रजनन तंत्र का जो अंग नहीं है वो आपको बताना है। ठीक है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा मेरी जानकारी के अनुसार फैलोपियन नलिका, ये नहीं है। ठीक है, कुछ इसमें कन्फ्यूजन आप लोग रिसर्च कर लीजिएगा इसके बारे में, थोड़ा कन्फ्यूजन है, कुछ परसेंट लगता है कि फैलोपियन नलिका है, लेकिन कुछ कन्फ्यूजन है इसमें। अगला क्वेश्चन है कि युवा अवस्था में लड़के और लड़कियों में, लड़के और लड़कियों में कौन सी बदलाव आते हैं? तो भैया उनके बॉडी में बहुत सारे बदलाव आते हैं। ठीक है, जब वो बड़े हो जाते हैं तो मानसिक यानी कि सोच में भी बहुत बड़ा बदलाव आता है। समाज को जिस हिसाब से देखते हैं, समाज को जिस हिसाब से लोगों को देखते हैं, उस हिसाब से उसमें उनके अंदर बदलाव आता है। तो इसलिए साबित होता है कि उपरोक्त में से सभी यही सही उत्तर होगा, क्योंकि शारीरिक भी बदलाव आता है, मानसिक भी आता है और सामाजिक भी आता है। ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि युवा अवस्था में लड़कों में होने वाले परिवर्तन किस हार्मोन की वजह से होते हैं? तो जब बच्चे युवा हो जाते हैं लड़के, ठीक है, बड़े हो जाते हैं, तो उसमें जो परिवर्तन होता है, भाई बच्चे रहेंगे तो उनके पास हाइट दूसरी रहेगी, बोलने का तरीका अलग रहेगा, लेकिन जब वही बड़े हो जाते हैं तो काम करने का तरीका, बोलने का तरीका, हाइट, ठीक है, समझने का तरीका अलग हो जाता है। तो ये जो परिवर्तन होता है किस हार्मोन की वजह से होता है, तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगर आपको मालूम है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। फिलहाल सही जवाब इसका हो जाएगा, बताइए कमेंट सेक्शन में, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ठीक है, टेस्टोस्टेरोन, ठीक है, टेस्टोस्टेरोन, सी नंबर सही जवाब होगा। अगला कि लड़कों में युवा अवस्था की औसत आयु क्या है? तो यानी कि जो एक मतलब कि युवा अवस्था मानी गई है वो सोलह है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, लड़कों में युवा अवस्था की जो औसत उम्र मानी गई वो सोलह मानी गई, डी नंबर सही जवाब होगा। अगला कि निम्न में से कौन यौन संचारित रोग है? तो ये भी आप लोग अच्छे से जानते होंगे, ठीक है, मतलब क्वेश्चन के बारे में जानते होंगे। तो इनमें से जो यौन संचारित जो रोग है, ठीक है, आ, भाई क्वेश्चन है तो जानना पड़ेगा आपको, ठीक है, ये है हर्पीज मेरे जानकारी के अनुसार, ठीक है, जहाँ तक मैंने रिसर्च किया है, तो यही है यौन संचारित रोग। अगला है कि एच I V virus मानव शरीर के किस प्रणाली पर हमला करता है? तो ये करता है आपके प्रति, ठीक है, प्रतिरक्षा प्रणाली पे, सही जवाब ए होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि पुरुषों में हीमोग्लोबिन का सामान्य स्तर कितना माना गया है? ये अलग-अलग विद्वानों के अनुसार, अलग-अलग लोगों के अनुसार, अलग-अलग वेबसाइटों पे अलग-अलग दिया गया है, लेकिन जहाँ तक एवरेज माना गया वो माना गया दस से तेरह, ठीक है, जीएम प्रति डीएल, ठीक है, सी नंबर सही जवाब होगा। अगला कि गुर्दे की संरचनात्मक एवं कार्यात्मक, ठीक है, कार्यात्मक इकाई कौन सी है? ठीक है, तो वो है नेफ्रॉन, सही जवाब इसका हो जाएगा ए नंबर, ध्यान रखेंगे नेफ्रॉन हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, ओके। तो आज की इस वीडियो में मैंने पूरे आपको 50 क्वेश्चन के लगभग बताए हैं, पूरा 100 कंप्लीट किया है, और इसी प्रकार के कोई क्वेश्चन आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। बाकी ये पूरी पूरी पीडीएफ अगर आपको चाहिए 100 क्वेश्चन आंसर की, तो आप हमें टेली व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा, तो हम आपको पूरी पूरी पीडीएफ विद आंसर सही सेंड कर देंगे, तो तैयारी कर लीजिएगा। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जय हिंद।